ये कारण है कि खोखले नारे सुन सुनकर बेटी बचाओ बेटी बचाओ की हकीकत ये हो गई कि अब बेटियों के दोषियों को बचाने का काम पिछले दस साल में हुआ है। दो बेटियों के साथ गरीब बेटियाँ हैं, सामूहिक बलात्कार होता है, बेटियाँ फांसी पर झूल जाती हैं। न्याय की उम्मीद कहीं नहीं दिख रही, भाजपा की डबल इंजन की सरकार है उत्तर प्रदेश में और आज पिता भी खुद को फांसी लगा लेता है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, डबल इंजन की सरकारें, न्याय की उम्मीदें खत्म, कहीं पिता फांसी के तख्ते पर झूल रहा है, कहीं एक पति अपने बच्चों को लेकर न्याय न मिलने की वजह से फांसी पर चढ़ रहा है। न्याय नहीं है वहाँ पर भी भाजपा की डबल इंजन की सरकार है, रक्षक भक्षक बन गए हैं। हवस के भूखों के दिमाग में कोई डर और कोई खौफ किसी का भी नहीं है कि कोई भी इनका कुछ बिगाड़ सकता है। इस अपराध के केंद्र में कोई और नहीं, देश के प्रधानमंत्री और महिला बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी हैं। आप सभी पत्रकार साथियों को मेरा नमस्कार। कल 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है। देश भर में बधाई संदेश दिए जाएँगे। देश के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, सभी लोग इस जश्न में बधाइयाँ देंगे और हम उस बधाइयों को स्वीकार भी करेंगे। पर भारतीय राष्ट्रीय महिला CONGRESS की राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर 10 जनवरी को मैंने शपथ लिया। 60 दिन नहीं हुए अभी, लेकिन इन 60 दिनों में 20 राज्यों का मैंने दौरा किया है। इस 20 राज्यों में जहाँ मैं गई वहाँ हमने अपनी प्रदेश कार्यकारिणियों की बैठक की और राज्य में महिलाओं से जुड़े मुद्दों पर बात की। हम लोगों ने इन 20 राज्यों में नारी न्याय सम्मेलन आयोजित किए। कहीं 2000, कहीं 5000, कन्याकुमारी में 10,000 महिलाएँ इकट्ठी हुई। पूरे देश के अंदर जो पिछले 60 दिन और 20 राज्यों के दौरों से मुझे समझ आया, महिलाओं के प्रति अपराध में बढ़ोतरी हुई है। एक डर और एक खौफ में हमारी बेटियाँ, खास तौर से कहूँगी नाबालिग बेटियाँ और उनका परिवार जो न्याय की गुहार लगाकर अदालतों के चक्कर काट रहा है, वो डर और खौफ में है। हाल ही का मामला है कानपुर का। दो बेटियों के साथ, गरीब बेटियाँ हैं, सामूहिक बलात्कार होता है, बेटियाँ फांसी पर झूल जाती हैं। पिता न्याय की गुहार लगा रहा है, न्याय की उम्मीद कहीं नहीं दिख रही। भाजपा की डबल इंजन की सरकार है उत्तर प्रदेश में और आज पिता भी खुद को फांसी लगा लेता है।
ये उत्तर प्रदेश का मामला है, ये अपने आप में पहला मामला नहीं है। उत्तर प्रदेश में ही भाजपा के विधायक कुलदीप सिंह सेंगर ने नाबालिग बेटी का बलात्कार किया। इस लड़ाई को हम सबने मिलकर लड़ा, आपने और हमने। कुलदीप सिंह सेंगर दोषी करार दिए जाते हैं, उम्र कैद होती है, लेकिन इस मामले में भी बेटी के पिता पर झूठे मामले दर्ज कर उसे पुलिस हिरासत में रखा जाता है और उससे पीट पीट कर पुलिस हिरासत में उसकी मौत हो जाती है। ये उन्नाव के कुलदीप सिंह सेंगर वाले मामले में हुआ है। मध्य प्रदेश का मामला, भाजपा की डबल इंजन की सरकार, महिला के साथ गलत काम हुआ है। पति न्याय मांग रहा है, पति को न्याय नहीं मिला, दो अपने बच्चों के साथ पिता ने आत्महत्या कर ली। यह भी मामला आज और कल का है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, डबल इंजन की सरकारें, न्याय की उम्मीदें खत्म। कहीं पिता फांसी के तख्ते पर झूल रहा है, कहीं एक पति अपने बच्चों को लेकर न्याय ना मिलने की वजह से फांसी पर चढ़ रहा है। उत्तराखंड तीसरा राज्य भाजपा की डबल इंजन की सरकार। उत्तराखंड में अंकिता भंडारी, भाजपा का नेता यहां पर भी शामिल है, न्याय नहीं मिल रहा है। परिवार आज भी श्रीनगर उत्तराखंड में बैठा आंदोलित है। पुलिस लाठी के दम पर उन्हें उठाना चाहती है क्योंकि चुनाव हो आ रहा है, नुकसान हो सकता है भाजपा का, इसलिए ताकत के दम पर न्याय नहीं मिल रहा अंकिता भंडारी को। सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं, आपके हाथ में तो है सीबीआई, क्यों डर रहे हैं? आप ही की सरकार केंद्र में, आपकी दिल्ली में अंकिता भंडारी का परिवार जो है वो न्याय मांग रहा है और आप उसे न्याय नहीं देती हैं। ये महिला है, अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने के लिए एक महिला अपने केश दे रही है सरकार का ध्यान खींचने के लिए। एक महिला के लिए मुंडन करवाना, अपने केश देना, सिर्फ मुद्दे की तरफ ध्यान आकर्षित करना और ये कदम उठाना कोई आसान बात नहीं है। ये काम मुझे गर्व है, किसी और ने नहीं, अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने की लड़ाई लड़ते हुए उत्तराखंड से महिला CONGRESS की अध्यक्ष ज्योति जी ने किया है। और आज भी महिला CONGRESS हमारी अध्यक्ष अंकिता भंडारी के परिवार के साथ न्याय का हक मिलने तक मजबूती से खड़ी हुई है। कल मैं त्रिपुरा से लौटी हूं। भाजपा की डबल इंजन की सरकार, रक्षक भक्षक बन गए हैं।
त्रिपुरा में मजिस्ट्रेट ने किया, मजिस्ट्रेट ने किया रेप, पीड़िता का सेक्सुअल हैरासमेंट। न्याय नहीं है वहाँ पर भी, भाजपा की डबल इंजन की सरकार है, रक्षक भक्षक बन गए हैं और पीड़िता कल त्रिपुरा में आकर हमसे मिली है, हमसे मदद मांग रही है कि राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा नारी न्याय की बात कर रही है, हमें न्याय की उम्मीद भाजपा की डबल इंजन की सरकार त्रिपुरा और दिल्ली से नहीं आपसे है। हम विश्वास दिलाकर आए हैं इस बेटी को भी कि आपकी इस अन्याय के खिलाफ लड़ाई, न्याय का हक मिलने तक इस लड़ाई को भारतीय राष्ट्रीय महिला CONGRESS और राहुल गांधी जी CONGRESS की मदद से हम लड़ेंगे इन बेटियों की लड़ाई। बीएचयू प्रधानमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र है वाराणसी, उस वाराणसी के बीएचयू में पढ़ने वाली बेटी का तीन लोग सामूहिक बलात्कार करते हैं और वो कौन है? भाजपा के IT विभाग से जुड़े हुए तीन बड़े नेता। और ये कौन है? ये ये रहे हैं केंद्र में। इस अपराध के केंद्र में कोई और नहीं, देश के प्रधानमंत्री और महिला बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी हैं। ये जो शख्स प्रधानमंत्री जी के साथ और महिला बाल विकास मंत्री के साथ मुस्कुराते चेहरों से देखा जा रहा है, ये हमारी बीएचयू में पढ़ने वाली बेटी का सामूहिक बलात्कारी है। बेटी समय मांग रही है प्रधानमंत्री जी आपसे, आपके पास इन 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 सबसे मिलने का समय है, लेकिन आपके पास हमारी बेटियों जो न्याय की गुहार लगा रही है उनसे मिलने का समय नहीं है आपके पास। मध्य प्रदेश में ये दोनों लाडली बहना योजना का प्रचार प्रसार कर रहे थे, इसलिए तीन महीने तक इनकी गिरफ्तारी नहीं हुई और बीएचयू के छात्र उस बेटी का साथ देते हुए आंदोलित रहे। बृजभूषण शरण गिरफ्तारी हो गई, जेल भेजे गए। कहां है बृजभूषण शरण? कौन है sakshimalik, कौन है विनेश फोगाट? भाजपा का सांसद है, इसलिए दिल्ली की पुलिस ने हिम्मत नहीं दिखाई, गृह मंत्रालय के दबाव में एफआईआर नहीं हुई। हम सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करते हैं कि दिल्ली पुलिस को फटकार लगाई, एफआईआर हुई, चार्जशीट हो चुकी है, लेकिन आगे की कार्रवाई नहीं है, गिरफ्तारी नहीं है। संदीप सिंह हरियाणा की सरकार में आज अभी इस समय भी मंत्री बने हुए हैं, खेल मंत्री हैं। महिला कोच ने गंभीर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए, एफआईआर हो गई, लेकिन Delhi police, Uttar Pradesh police, Uttarakhand police, Tripura police, Gujarat police, Manipur police की तरह यहां की भी पुलिस की हिम्मत नहीं, क्योंकि मंत्री है, मंत्री के पद पर बैठा है कि इससे पूछताछ, इसकी गिरफ्तारी करके बेटियों को न्याय वो दिला सकें। राम दुलारे भाजपा के विधायक हैं, नाबालिग बेटी के बलात्कार का दोषी इन्हें भी कुलदीप सिंह सेंगर की तरह करार दे दिया दिया चुका है। भाजपा के सम्मानित सदस्य आज भी हैं। फास्ट ट्रैक कोर्ट बना दी है, प्रधानमंत्री जी का दावा था, स्पेशल कोर्ट बना दी गई है। नाबालिग बेटी के बलात्कारियों को फांसी दी जा रही है। दस साल में दस नाम ये सरकार नहीं गिना पा रही जिन्हें आपने नाबालिग बेटियों के साथ जघन्य अपराध में फांसी के झूलों पर झुलाया हो। हम चुनौती देते हैं। दस साल लड़े राम दुलारे के ने जिस नाबालिग बेटी का बलात्कार किया था, दस साल लग गए इसको साबित करने में। इस दस साल में इस परिवार, पीड़ित परिवार पे क्या गुजरी, कितने दबाव से अपनी जान खतरे में डालकर भी वो लड़ते रहे। ये सारे चेहरे केंद्र में प्रधानमंत्री जी कहें, केंद्र में महिला बाल विकास मंत्री कहें, भाजपा का विधायक, भाजपा के सांसद, भाजपा के मंत्री इसमें है। और ये है असली मोदी जी का परिवार। मोदी जी इन सबने भी लिखा है अपने अपने सोशल मीडिया हैंडल में, मोदी का परिवार, ये है मोदी का परिवार, ये है मोदी जी का परिवार। बीस राज्यों में हमारी बहनें न्याय मांग रही हैं, न्याय की कहीं कोई उम्मीद नहीं है। दिल्ली में, राजधानी दिल्ली, गृह मंत्री जी पूछ रहे हैं, आपकी पुलिस थाने में बैठा एसआई, एफआईआर दर्ज नहीं होती है, पीड़ित महिला जा रही है, एफआईआर दर्ज करो। एफआईआर दर्ज तब करेंगे जब आप उनकी इच्छा के मुताबिक काम करेंगे। थाने में बैठा एसआई और एसएचओ भी शिकायत दर्ज करने के बदले में, एवज में ये कर रहा है सेक्सुअल यौन उत्पीड़न और अत्याचार। पौंडीचेरी नाबालिग बेटी है, दलित परिवार से है, सामूहिक बलात्कार करके उसको नाले में फेंक दिया गया। कल नाले से उस नाबालिग बेटी जो दलित है उसकी लाश निकाली गई है। किसकी सरकार है पौंडीचेरी में? क्या देश के प्रधानमंत्री को अपनी इन सारी सरकारों में जघन्य अपराध बेटियों के लिए हो रहे हैं उस पर बोलना चाहिए या चुप रहना चाहिए? मैंने आपको बताया, जज रक्षक भक्षक बने हुए हैं। एसएचओ ने महिला इंस्पेक्टर को छेड़ा, विभाग चुप बैठा हुआ है। महिला जज उत्तर प्रदेश में, वो भी सेक्सुअल है, महिला जज सेक्सुअल हैरासमेंट के आरोप लगा रही है, न्याय नहीं है, न्याय नहीं है।
मैं चुनौती देकर कहती हूं, देश की महिला बाल विकास मंत्री, देश की महिला आयोग की राष्ट्रीय अध्यक्ष, भाजपा महिला मोर्चा की अध्यक्ष, चुनौती देती हूं कि अगर महिला CONGRESS, जो मेन CONGRESS का हमारा महिला CONGRESS की हमारी पूरी टीम ने मात्र 60 दिन में 20 राज्यों में जाकर पीड़ित महिलाओं के खिलाफ हो रहे अन्याय अत्याचार के खिलाफ 60 दिन में 20 राज्यों के दौरे निजी तौर पर मैंने किए। मैं चुनौती देती हूं इन्हें, स्मृति ईरानी जी जारी करिए अपनी अपनी यात्राओं का। चुनौती देती हूं, 10 साल से आप मंत्री हैं केंद्र में, आपकी महिला आयोग के अध्यक्ष से पूछना चाहते हैं, देश जानना चाहता है कि आप पिछले एक दो महीने में किन राज्यों के दौरों पर गई, किन पीड़ितों से आप मिली, कितनों को आपने न्याय दिलाया है। आज चुनौती देकर भाजपा को कह रही हूं, तीनों महिलाएं भाजपा महिला मोर्चा की अध्यक्ष हो, भाजपा के राज में महिला बाल विकास देश की मंत्री हो या महिला आयोग के अध्यक्ष से कहते हैं बताइए। लेकिन चुप और खामोशी की वजह यह है कि अधिकतर राज्यों में भाजपा की डबल इंजन की सरकार है, इसलिए चुप है, इसलिए चुप है क्योंकि अपराधी को या तो सत्ता का संरक्षण प्राप्त है और या अपराधी बेटियों के दोषी सत्ता के भागीदारी है। ये कारण है कि खोखले नारे सुन सुनकर बेटी बचाओ बेटी बचाओ की हकीकत ये हो गई कि अब बेटियों के दोषियों को बचाने का काम पिछले 10 साल में हुआ है। हरियाणा में एक बाबा बलात्कार हत्या के दोषी करार दिए गए हैं, उस बाबा को 9 बार पैरोल देकर छोड़ने का काम किसने किया? भाजपा की सरकार ने किया है। हरियाणा हाईकोर्ट का धन्यवाद करते हैं, संज्ञान लिया, गंभीरता नहीं और फटकार लगाई हरियाणा की पुलिस को, हरियाणा की सरकार को कि बिना कोर्ट की अब इजाजत के आप उस बाबा को पैरोल पर नहीं छोड़ेंगे। गुजरात के बिल्किस बानो मामले में 11 सामूहिक बलात्कारी हत्यारों को दिल्ली में 15 अगस्त 2022 का दिन था, प्रधानमंत्री जी का नारा था आजादी का अमृत महोत्सव। उसी लाल किले से आजादी का अमृत महोत्सव, जिस लाल किले की प्राचीर से बेटी बचाओ का नारा दिया था, अमृत महोत्सव आजादी का, और उसी दिसंबर 2022 गुजरात विधानसभा के चुनाव से पहले यहां नारा दिया जा रहा था आजादी का अमृत महोत्सव, और वहां पर बिल्किस बानो के बलात्कारियों को 11 को रिहा करने का काम भाजपा की डबल इंजन की सरकार कर रही थी। फिर यहां सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करते हैं, बेटी गई अदालत की चौखट पर न्याय मांगने के लिए और न्याय हुआ। भाजपा सरकार की इच्छा के विरुद्ध फैसले के खिलाफ जाकर सुप्रीम कोर्ट ने 11 के 11 निर्भया के बलात्कारियों को वापस जेल में डालने का काम किया।
गए थे भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत वहाँ से की हमने, नारी न्याय के नारे के सामने। आज भी मणिपुर जल रहा है, आज भी हिंसा हो रही है और उस हिंसा का शिकार हमारी बेटियाँ हो रही हैं। प्रधानमंत्री जी भूल जाएँगे, शायद हम भूल जाएँगे, लेकिन उनके जख्म, उनके घाव उन्हें नहीं भूलने दे रहे कि पुलिस स्टेशन से, पुलिस रक्षा के घेरे से आदिवासी बेटियों को घसीट कर बाहर लाकर नग्न करके सामूहिक बलात्कार किया। यहाँ पर भी मणिपुर की डबल इंजन की सरकार ने कुछ नहीं किया, प्रधानमंत्री जी खामोश रहे। सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई कि अगर सरकार कार्रवाई नहीं करेगी तो उन्हें कार्रवाई करनी पड़ेगी। ये देश की आज एक असली हकीकत है। हेडलाइन है, 10 साल बाद भी निर्भया फंड का 30% भी खर्च नहीं हुआ है। 2012 में हमारी सरकार थी, निर्भया हुआ था, कमेटी बैठाई, दोषी आज हमारे बीच में नहीं है, फांसी के तख्तों पर झूल गए हैं। निर्भया फंड बनाया, 10 साल से उस निर्भया फंड पर कुंडली मारकर भाजपा की बेटी बचाओ के खोखले नारे देने वाली सरकार बैठी है। 30% भी फंड इस्तेमाल नहीं हुआ निर्भया का, कहाँ खर्च होना था ये? ना खर्च होने से इसका खामियाजा, इसका नुकसान किसे उठाना पड़ा? ये यहाँ इस्तेमाल होने थे फंड। यहाँ पर भी देख लीजिए, 28 फरवरी भाजपा की सरकार बन गई, राजस्थान पर महिलाओं के साथ अपराध हो रहा है, ये कह कहकर वहाँ सत्ता हासिल की इन्होंने। 28 को पता लगता है कि निजी अस्पताल के आईसीयू में बेहोशी का इंजेक्शन देकर महिला से रेप हो रहा है। थाने देख लीजिए, अदालतें देख लीजिए, अस्पताल देख लीजिए, हर जगह ये अपराध जो है चरम पर है। 20 राज्यों के दौरे में मैं सिर्फ पीड़ित बेटियों को, परिवारों को ही नहीं मिली, मैं उस पिता भाई से भी मिली जो अपनी बहन बेटी को न्याय दिलाने के लिए अदालतों के चक्कर पिछले 10 सालों से काट रहे हैं। हमसे पूछा उन्होंने, ये फास्ट ट्रैक कोर्ट क्या होती है? ये फास्ट ट्रैक कोर्ट के नाम पर केस चल रहा है और 10 साल से केस चल रहा है। ये भाई और पिता ने कहा, जो पीड़ित बेटी और बहन की लड़ाई को लेकर रोज अदालत में खड़े होते हैं, तारीखें पढ़नी है, 10 साल फास्ट ट्रैक कोर्ट। दावा था स्पेशल कोर्ट होगी, क्या होगा स्पेशल कोर्ट में पूछा गया। हकीकत यह थी कि उसमें सिर्फ नाबालिग बेटियों के बलात्कार से संबंधित मामलों की सुनवाई होगी और कोई मामला नहीं सुना जाएगा ताकि न्याय हो सके। फास्ट ट्रैक कोर्ट के नाम पर, स्पेशल कोर्ट के नाम पर 10-10 15 साल हो गए। गवाहों को, पीड़ित के परिवार को दबाव दिए जा रहे हैं, मामले वापस लेने पर मजबूर किया जा रहा है। और ये सब भाजपा की सरकारों में इन अपराधियों को संरक्षण प्राप्त है, वरना इतनी हिम्मत नहीं हो पाती। इन 20 राज्यों में जिन भाई और पिता से मैं मिली हूँ, जिन पीड़ित बेटियों से मिली हूँ, और मैं आपके सामने सच बोल रही हूँ, ये मांग बेटियों की तरफ़ से, पीड़ित बेटियों की तरफ़ से नहीं, ये मांग पीड़ित के जो नाबालिग बेटी, खास तौर से कहूँगी नाबालिग बेटी का, जिसका सामूहिक बलात्कार हुआ है और जिसके पिता भाई चक्कर काट रहे हैं, उन्होंने कहा कि जब तक सख्त सजाएँ नहीं होंगी इस देश में, डर और खौफ सजाओं का पैदा नहीं होगा, ये अपराध नहीं थमेगा। मांग उठी, मुझे नहीं मालूम इस पे कानून बन सकता है नहीं बन सकता, संसद का चुनाव है, महिला आरक्षण तो लागू हुआ नहीं, वरना मुझे तो था कि 180 बहनें अगर इस बार महिला आरक्षण पर लड़ती जीतती तो स्वाभाविक है मेरी जैसी बहन उसकी मांग ज़रूर करती। जो इस पिता ने और भाई ने मांग की, जो नाबालिग बेटियों के पिता और भाई हैं, कि जब तक अपराधियों को डर और खौफ सजाओं का पैदा नहीं होगा ये नहीं रुकेंगी, तो पूछा गया क्या सजा हो सकती है। मांग उठी नपुंसक बनाया जाए। ये मांग उठी और ये मध्य प्रदेश से उठी। उज्जैन की बच्ची सड़कों पर लहू लुहान, सामूहिक बलात्कार की सड़कों पर थी, दरवाजे बंद किए जा रहे थे। ये मांग वहाँ से उठी जब मैं मध्य प्रदेश में अभी गई हूँ। ये झारखंड और छत्तीसगढ़ में उठी ये मांगे। समर्थन मांगा गया कि आप आधी आबादी इसका समर्थन करिए, हम आपके साथ, हमारी बेटियों को खौफ और डर में, क्योंकि जब सजाएँ नहीं होती तो स्वाभाविक है जो अपराधी है उसकी हिम्मत बढ़ जाती है, और हिम्मत टूटती किसकी है जब न्याय नहीं मिलता? एक पीड़ित का परिवार और एक बेटी की आस और उम्मीद टूटती है। और भारत जोड़ो न्याय यात्रा में नारी न्याय के तहत हम विश्वास दिला रहे हैं कि हम पीड़ित परिवारों के इस न्याय की उम्मीद को खत्म नहीं होने देंगे। हमने उन्हें विश्वास दिलाया हर पीड़ित परिवार को, उन्हें हमसे अगर कानूनी सलाह में मदद चाहिए, वकील चाहिए, आर्थिक मदद चाहिए, उनकी हिम्मत उनकी ढाल बनकर कि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है, दबाव किया जा रहा है, हमारी महिला CONGRESS उनके घर हमेशा नजर रखेगी कौन आ रहा है कौन जा रहा है, कोई दबाव तो नहीं है, अगर हुआ तो हम इनका जीना जो है वो दुर्भर करने वाली है। 25 राज्यों में नारी न्याय सम्मेलन हुए और अब हम 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस से नारी न्याय पदयात्राएँ शुरू करने जा रहे हैं। पूरे देश की 750 से अधिक जिलों में ग्रामीण और जो है शहरी मिलाकर जो भी जिले हैं सब में नारी न्याय पदयात्राएँ हम शुरू करने वाले हैं। मकसद सिर्फ एक है इन नारी न्याय पदयात्राओं का कि पीड़ित परिवार के घर और दहलीज तक पहुँचना, उनका हाथ थामना, उन्हें हर तरीके की मदद देना, ताकि इस लड़ाई को हम सब समाज में मिलकर लड़ सकें, ताकि कोई पिता, कोई भाई, कोई पति इस तरीके से फांसी के तख्तों पर झूलने पर मजबूर ना किया जा सके। सो आप सभी से कहूँगी, भारतीय राष्ट्रीय महिला CONGRESS शर्मसार हुई, पूरा देश शर्मसार हुआ जब एक विदेशी नागरिक के साथ जो डेढ़ सौ देशों की यात्रा करके, एक सफल यात्रा करके भारत की धरती पर आते हैं और इस भारत की धरती पर उस विदेशी स्पेनिश कपल के साथ सामूहिक बलात्कार उसका होता है। क्या भारत की छवि बन रही है विश्व के सामने कि हवस के भूखों के दिमाग में कोई डर और कोई खौफ किसी का भी नहीं है कि कोई भी इनका कुछ बिगाड़ सकता है। हम इन्हीं चीजों को लेकर देश की महामहिम राष्ट्रपति जी से, जो खुद स्वयं आदिवासी समाज से आने वाली एक महिला है, उनसे भी गुहार लगाते हैं कि आप जब कल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर महिलाओं को बुलाकर सम्मानित करेंगी, जश्न मनाएँगी, तस्वीरें होंगी, हम उनसे और प्रधानमंत्री जी से निवेदन करना चाहते हैं, बुलाइए उन पीड़ित बेटियों को, कम से कम उन नाबालिग बेटियों को मिलिए, उन बच्चियों को मिलिए, उनके परिवारों को मिलिए और उन्हें इस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर बुलाकर विश्वास दिलाइए कि उनके सभी के मामले fast track court, special court में चलते हुए दोषी जो भी खासतौर से पोक्सो कानून के तहत नाबालिग बेटियों के खिलाफ जो अपराध में दोषी करार दिए जाएँगे, उन्हें फांसी की सजाओं पर झुलाया जाएगा। हम उनसे मांग करते हैं, उम्मीद करते हैं कि वो ऐसा करेंगे। इसके साथ-साथ कर्नाटका में, तेलंगाना में और हिमाचल में हमारी सरकारें हैं। महिला CONGRESS की तरफ से हमने अपने तीनों मुख्यमंत्रियों से समय मांगा है। समय मांगने के पीछे एक ही कारण है कि हम अपने इन तीन राज्यों को भाजपा शासित डबल इंजन की सरकार और देश के सामने एक उदाहरण बनते हुए हम दिखाना चाहते हैं कि कम से कम इन तीन राज्यों में कहीं पर भी किसी भी नाबालिग बेटी के साथ जघन्य अपराध के मामले अगर अदालतों में चल रहे हैं पांच, दस, पंद्रह सालों से, हिमाचल में भाजपा की सरकार थी डबल इंजन की, कर्नाटका में भाजपा की सरकार थी डबल इंजन की, तेलंगाना में भी भाजपा के साथ बीएसआर चल रहा था। हमारी सरकारें अभी आई हैं, मामले वहाँ पर भी हैं, उसकी सूची हम लेकर मुख्यमंत्री से मिलने वाले हैं, ताकि उन मामलों को हम फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाकर कम से कम नाबालिग बेटियों के अपराधियों को हम इन तीन राज्यों में फांसी के तख्तों पर झुलाकर हम एक उदाहरण पेश कर सके। कम से कम हमारी सरकारें और हमारी कोशिश रहेगी कि ये डर और खौफ अगर भाजपा की सरकारें पैदा नहीं कर पा रही, क्योंकि वो संरक्षण दे रही हैं, क्योंकि अपराधी उनकी पार्टी से है, लेकिन हम इसे हल्के में नहीं लेंगे और उम्मीद है ये उदाहरण हमारी सरकारों से शुरू होंगे और इन राज्यों में अधिकतर अपराधी भी भाजपा से जुड़े हुए हैं, क्योंकि भाजपा की सरकारें थी, अपराधी को संरक्षण था इन तीनों राज्यों में भी, और इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सका। आज भी हमें मालूम है जब हमारी सरकारें वहां पर अब इन पे कार्रवाई करेंगी तो वो वहां की हाई कोर्ट से निकलकर यहां तक आएंगे, गृह मंत्रालय में आएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हर तरीके से बचने की कोशिश करेंगे और उन्हें बचाने की कोशिश भाजपा जैसे करती आई है अपराधियों को वो करेगी। लेकिन हम भी अब इस लड़ाई को अंजाम तक पहुंचाने की ठान कर निकले हैं। पांच राज्यों के दौरे मेरे रह चुके हैं, जिसमें गुजरात शामिल है। बहुत सी गुजरात की बहनें न्याय मांग रही हैं, गुहार लगा रही हैं। भारत जोड़ो न्याय यात्रा राहुल गांधी जी के नेतृत्व में वहां से भी गुजरने वाली है और फिर महाराष्ट्र में अंतिम पड़ाव पर हम आएंगे। दिल्ली पुलिस जा रहे हैं राहुल जी गुजरात में, हैं बहुत सी बहनें वहां पर भी जिन्हें भाजपा की सरकार में इतने सालों में 28 साल से उनकी सरकार न्याय नहीं मिला। और उसी तरह जैसे दिल्ली में भी दिल्ली पुलिस राहुल जी के घर नोटिस लेकर गई थी कि राहुल गांधी जी आपने भारत जोड़ो यात्रा की और उस यात्रा में आपने राहुल जी कहा कि आपसे बलात्कार, यौन उत्पीड़न और शोषित पीड़ित बेटियां बहनें मिली हैं, वो न्याय मांग रही हैं। दिल्ली पुलिस राहुल जी के दरवाजे नोटिस लेकर पहुंचती है कि राहुल जी उनकी जानकारी लेने आए हैं आप हमसे, बल्कि राहुल जी से दिल्ली पुलिस जानकारी चाह रही थी। महिला CONGRESS ने तब भी जवाब दिया था, जानकारी चाहिए जाइए बगल में आप ही की दिल्ली की राजधानी के JANTAR MANTAR पर मणिपुर की आदिवासी बेटियां जो सामूहिक बलात्कार की शिकार हुई हैं, बैठी हैं, न्याय मांग रही हैं, वो उन्हीं की बात कर रहे हैं। जाइए आप ही के बगल में हरियाणा की sakshimalik विनेश फोगाट न्याय मांग रही है, जाइए। ये यात्रा हरियाणा से भी गुजरी थी, फिर पहुंची थी जम्मू कश्मीर, जहां पर यह बयान दिया था, वो बेटियां JANTAR MANTAR पे बैठी। भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब उत्तराखंड में थी तब भी अंकिता भंडारी का परिवार जो है न्याय मांग रहा था। हमने बताया यही तो है, लेकिन आप वहां नहीं जाना चाहते हैं। आप राहुल गांधी जी को नोटिस देकर पूछ रहे हैं कौन है बताइए। हाँ, सो इन सब चीजों से मैं कहूंगी मजबूती के साथ भारतीय राष्ट्रीय महिला CONGRESS, भारतीय राष्ट्रीय CONGRESS के शीर्ष नेतृत्व का पूरी तरीके से हमें हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे साहब कहें, श्री राहुल गांधी जी पूर्व CONGRESS अध्यक्ष कहें, पूर्व CONGRESS की अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी कहें, संगठन महामंत्री के सी वेणुगोपाल जी। लगातार मैं देख रही हूं महिला CONGRESS को ताकत देने का काम कर रहे हैं। सो मैं उनका धन्यवाद करती हूं और इस लड़ाई को, इस आधी आबादी की लड़ाई को, जिन्हें न्याय दिलाने की जिम्मेदारी अब महिला CONGRESS और हमारे सबके कंधों पर आई है। हम सिर्फ आपके माध्यम से एक ही उनको संदेश देना चाहते हैं, आप निराश मत होइए, आप हिम्मत को मत हारिए, न्याय होकर रहेगा और ये न्याय महिला CONGRESS, CONGRESS आपको दिलाएगी। श्री राहुल गांधी जी का ये संकल्प है, उसके साथ हम अब भारत जोड़ो नारी न्याय यात्राओं के माध्यम से उन परिवारों तक पहुंचने के प्रयास कल से शुरू करने जा रहे हैं। आप सभी पत्रकार साथियों का धन्यवाद करती हूँ।